पीपल फॉर एनिमल्स के प्रदेश प्रभारी बाबूलाल जाजू ने बनेड़ा में 520 हेक्टेयर वन भूमि में पूर्व में स्वीकृत इको पार्क को डीएमएफटी फंड से पौधे लगाकर विकसित करने सहित अन्य कार्य करने की जिला कलेक्टर से मांग की है। जाजू ने जिला कलेक्टर को पत्र लिखकर बनेड़ा में इको पार्क विकसित करने के लिए चारों ओर पक्की सुरक्षा वॉल बनाकर अधिक लंबी उम्र व फल वाले पौधे लगाने सहित भीलवाड़ा ज़िले की प्रत्येक पंचायत में प्रतिवर्ष 10 हेक्टेयर भूमि में 5000 पौधे लगाने व खनन प्रभावित क्षेत्रों में पौधारोपण व सिलिकोसिस रोगियों की बेहतरी व खनन प्रभावित क्षेत्रों में सड़क, चिकित्सा व शिक्षा तथा शुद्ध पेयजल उपलब्ध कराने एवं भीलवाड़ा ज़िले की वन भूमि पर पक्की सुरक्षा वॉल बनाए जाने हेतु डीएमएफटी फंड से कार्य करवाए जाने की मांग की है। जाजू ने भीलवाड़ा में डीएमएफटी फंड को नियमानुसार पर्यावरण संरक्षण व सुरक्षा हेतु अधिक से अधिक खर्च किए जाने सहित सिलिकोसिस रोगियों की चिकित्सा पर खर्च किए जाने की मांग की।
डीएमएफटी फंड से बनेड़ा में 520 हेक्टेयर में इको पार्क निर्माण कराने के लिए उसमें बड़ी उम्र वाले, फल वाले व बढ़िया पौधे लगाकर वॉच टावर बनाकर भ्रमण ट्रैक बनाने के लिए आज माननीय जिला कलेक्टर जो डीएमएफटी फंड के अध्यक्ष भी है, उनको मैंने पत्र लिखा। उसमें पाँच करोड़ की लगभग लागत आएगी। तो बनेड़ा में एक इको पार्क विकसित किया जाने का पूर्व में प्रस्ताव स्वीकृत हो चुका है, लेकिन वो अभी तक बनाया नहीं गया है। उसके लिए मैंने जिला कलेक्टर साहब को आज पत्र लिखा है। और इसी डीएमएफटी फंड लगभग एक हज़ार करोड़ रुपया भीलवाड़ा में इकट्ठा होकर के पड़ा हुआ है। पाँच हजार पौधे भीलवाड़ा जिले की 400 पंचायतों में प्रतिवर्ष लगे। पौधे लंबी उम्र के, फल वाले पौधे लगे, फेंसिंग हो, उसकी चारों तरफ सुरक्षा वाल हो, और वो पौधे कॉन्ट्रैक्ट में इस शर्त पे दिए जाए कि पौधे जीवित रहेंगे तो ही कॉन्ट्रैक्टर को पैसा मिलेगा। उसके साथ सिलिकोसिस की जो रोगी है उनकी बेहतरी के लिए शिक्षा, चिकित्सा, सड़क, जल, उनकी बेहतरी के लिए भी काम हो। और खनन पर्यावरण प्रभावित क्षेत्रों में जहां पर्यावरण को नुकसान हुआ है, खनन हुआ है, उन क्षेत्रों में शिक्षा, चिकित्सा, जल और सड़क निर्माण कार्य कराया जाए। डीएमएफटी फंड का कहीं दूसरी जगह उपयोग नहीं हो, नियमानुसार पैसा खर्च किया जाए और अधिक से अधिक पैसा पर्यावरण सुरक्षा और पर्यावरण बढ़ावे के लिए होना चाहिए। नियमों में यही प्रावधान है। मैंने माननीय जिला कलेक्टर साहब से कोठारी नदी के किनारे पर डीएमएफटी फंड से पचास हजार पौधे लगाकर चार साल के लिए रखरखाव व्यवस्था कॉन्ट्रैक्ट में देने की भी मांग पत्र में की है। डीएमएफटी फंड भीलवाड़ा में एक पर्यावरण प्रभावित क्षेत्रों से इकट्ठा किया गया है, खनन कार्य होता है उसका उसका पैसा पर्यावरण प्रभावित क्षेत्रों में नियमानुसार पर्यावरण संरक्षण और पर्यावरण को बढ़ावा देने के लिए किया जाना चाहिए।